हेलो बच्चों, नमस्कार। एक बार फिर से आप सभी का Doubtnut की लाइव क्लासेस के अंदर स्वागत है। मैं हूं डॉली, आपकी बायोलॉजी मेंटर। तो आज जो हमारा चैप्टर है human health and disease, इसके बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं और इसके बारे में बहुत सारी बातें तो मैं ऑलरेडी कर चुकी हूँ। तो जो आज की हमारी क्लास है उसके बारे में डिस्कस कर रही हूँ मैं। आज जो है हम cancer के बारे में डिस्कस करेंगे। हालांकि जो cancer है उसके बारे में मैंने पिछली क्लासेस में भी बहुत सारी चीज़ें डिस्कस कर ली थी। तो cancer जो है एक मोस्टली ड्रेडफुल डिसीज़ है, ठीक है। ड्रेडफुल डिसीज़ मतलब कि हर साल लगभग 10 लाख के करीबन लोग जो होते हैं वो cancer से सफ़र करते हैं, ठीक है। और लगभग कहीं जो लोग हैं वो cancer की वजह से मर भी जाते हैं। तो cancer is the most dreadful disease here, ठीक है। अब cancer के बारे में और बहुत सारी चीज़ें मैंने आपको पिछले क्लासेस के अंदर समझा दी थी, बहुत सारी बातें मैंने cancer की आपको एक्सप्लेन भी करी थी, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि cancer जो डिसीज है, cancer डिसीज के कारण आप यहाँ पर देखेंगे कि क्या-क्या और फंडे हो सकते हैं। वेट ए बेटा, वेट ए मिनट, आप थोड़ा सा इंतजार करेंगे। Screen is not on. तो बेटा चलो एक बार हम फिर से सारी की सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे। वेट ए मिनट, थोड़ा सा आप सब्र करेंगे, थोड़ी देर में स्क्रीन आपको विजुअलाइज हो जाएगी। ओके, तो आप थोड़ा सा सब्र करके रखेंगे and then we will start our class. हम हमारी क्लास को स्टार्ट करेंगे। हेलो बच्चों, जस्ट ए मिनट, अभी हम हमारी स्क्रीन को विजुअलाइज कर रहे हैं सारी चीज़ें। वेट ए मिनट, अभी स्टार्ट हो जाएगी हमारी क्लास।
ओके, आई होप अभी सबको विजुअलाइज होगी स्क्रीन, अभी सभी को दिख रहा है। अभी हम हमारी क्लास फिर से स्टार्ट करते हैं, तो डोंट वरीड अबाउट इट। अब तक हमने क्या पढ़ा उसके बारे में फिर से डिस्कस कर लेते हैं। तो फिर से एक बार आप सभी का Doubtnut की लाइव क्लासेस के अंदर स्वागत है बच्चों। और आज की जो हमारी क्लास थी वो किसके ऊपर थी? आज की बेसिकली हमारी जो क्लास है वो cancer के ऊपर है। Cancer के बारे में मैंने पिछली क्लासेस में भी बहुत सारी चीज़ें डिस्कस कर ली थी, तो आज मैं cancer को थोड़ा सा और रिकॉल करती हूँ और थोड़ी और चीज़ों को मैं एडवांस में आपको बताती जाती हूँ। तो देखो बेटा, cancer जो है, cancer का मतलब क्या है? Cancer is the simply crab. Cancer के लिए सिंपली हम क्या वर्ड यूज करते हैं? क्रैब। तो जो cancer होती है वो कैसी डिसीज है? That is the dreadful disease. अब आगे की बात बहुत ध्यान से सुनते जाना। Cancer का मतलब होता है proliferative growth, uncontrolled division of the cell, uncontrolled division of cells. अब ये सेल्स जो होती है continue divide and divide and divide होती जा रही है। अब ऐसी सेल्स डिवीजन स्टॉप नहीं करती है, तो जिसकी वजह से किसका फॉर्मेशन होता है? ट्यूमर का फॉर्मेशन हो जाता है। तो अनकंट्रोल्ड ग्रोथ की वजह से ट्यूमर, ट्यूमर के अलावा हम एक और वर्ड इस्तेमाल करते हैं नियोप्लाज्म, ट्यूमर या नियोप्लाज्म का फॉर्मेशन होता है। ठीक है, अब आगे ध्यान से सुनना मेरी बातें। अब ये जो ट्यूमर सेल्स होती हैं, ये जो ट्यूमर होती है cancer के अंदर, ट्यूमर मतलब ट्यूमर जो होती है हमारी बॉडी के अंदर हो रही है, तो ये किसकी वजह से हुई? कॉन्टिन्यू ग्रोथ की वजह से। ट्यूमर दो तरह की हो सकती है, एक तो हो सकती है हमारी बिनाइन ट्यूमर और दूसरी जो ट्यूमर होगी that tumour will be the malignant tumour. दो तरह की ट्यूमर है, one is the benign tumour and the another one is the malignant tumour. अब बिनाइन और मैलिग्नेंट ट्यूमर के अंदर क्या डिफरेंस है? अगर हम बिनाइन और मैलिग्नेंट ट्यूमर के अंदर बेसिक डिफरेंस समझने की कोशिश करें तो बिनाइन ट्यूमर जो होती है नॉन कैंसेरियस ट्यूमर होती है, जो कि मैंने पिछली क्लासेस में डिस्कस किया था। तो बिनाइन ट्यूमर कैसी ट्यूमर है बेटा? Benign is the non cancerous tumour. अब इस नॉन कैंसेरियस ट्यूमर का मतलब क्या होता है ये मैं प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुकी थी। तो मैं इस क्लास को कंटिन्यू करूंगी, इस टॉपिक को कंटिन्यू करूंगी, पर उससे पहले आप मुझे छोटी-छोटी चीज़ों के जवाब देंगे, छोटे-छोटे क्वेश्चन हैं जिनको हम सॉल्व करेंगे। तो बेटा very first you should learn about an announcement. बेटा क्लास ट्वेल्थ का हमने एक विजेता बैच स्टार्ट किया है जो कि पंद्रह सितंबर से स्टार्ट हो चुका है। ठीक है, पंद्रह सितंबर को स्टार्ट होने वाले इस हो चुके इस बैच के अंदर आपको बहुत सारे एडवांटेज मिल सकते हैं। सबसे बड़ा एडवांटेज तो आपको यहाँ पर ये मिलेगा कि आपने अभी तक कुछ नहीं भी पढ़ा है तो इट्स ओके, आपको वरीड होने की ज़रूरत नहीं है।
साढ़े चार महीने के अंदर, 4.5 मंथ के अंदर क्या होगा बेटा, आपका कंप्लीट सिलेबस कवर अप कराया जाएगा। ठीक है, साढ़े चार महीने के अंदर आपका स्टार्ट से लेके यानी कि फर्स्ट से लेके आपका पूरा सिलेबस कंप्लीट कराया जाएगा। आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो, मैथ आपके पास में है तो आपके पूरे सब्जेक्ट्स कवर होंगे। दूसरा एडवांटेज है that is the two teacher advantage. Two teacher advantage का मतलब क्या हुआ बेटा कि यहाँ पर दो टीचर आपको गाइड करेंगे। कैसे? एक टीचर आपकी लाइव क्लासेस लेंगे, दूसरा ड्यूरिंग द क्लास आपको कोई भी डाउट होता है और आप कमेंट सेक्शन में डालते हैं तो टीचर आपको ऑनेस्टली तुरंत जवाब देंगे। और उसके बाद भी ये फैसिलिटी आपके पास में 24 आवर्स है, यानी कि आफ्टर द रिकॉर्डिंग क्लास अगर आप देखते हैं तो भी आप अपने कमेंट सेक्शन छोड़, कमेंट सेक्शन में अपने डाउट छोड़ सकते हैं और रेस्पेक्टिव टीचर आपके कमेंट्स को रिजॉल्व करेंगे। स्ट्रक्चर्ड कोर्स है। स्ट्रक्चर्ड कोर्स का मतलब क्या है, बहुत एक्सपर्ट टीचर ने आपका कोर्स बनाया है। जो भी टीचर पढ़ाते हैं उनकी slides at the end of the class you will get here. ठीक है, class slides, daily homework, weekly test, सारी की सारी फैसिलिटीज आपको यहाँ पर मिलेगी। तो ये सब सुविधाएं आपको मिलने वाली है। प्लस वीडियो सॉल्यूशन, जो भी बुक आप रेफर करते हैं, जो भी क्वेश्चंस आपको नहीं आता है, आप अपनी फेवरेट बुक्स को फॉलो करके आप उनके वीडियो सॉल्यूशन, उन क्वेश्चंस के वीडियो सॉल्यूशंस ऑब्टेन कर सकते हैं। तो ये सब की सब फैसिलिटीज़ आपको मिलने वाली है। कहाँ पर आपको मिलने वाली है बेटा? Doubtnut की ऐप के वीआईपी कोर्स के, वीआईपी कोर्स के फ़ायदों में। तो आप इस वीआईपी कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड है इस कोर्स को ज्वाइन करने में तो आप zero one two four seven one five eight two five zero पर कॉल या मिस्ड कॉल दे सकते हैं, या फिर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट भी कर सकते हैं कि आप वीआईपी कोर्स को ज्वाइन करना चाहते हैं। या फिर बच्चा आप क्या कर सकते हैं, आप सिंपली यहाँ पर एक चीज़ और कर सकते हैं कि आप एक पोल है, उस पोल में पार्टिसिपेट कर लीजिए कि भैया हम इस तरह का कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं। ठीक है, तो फटाफट से आप यहाँ पर पोल में भी पार्टिसिपेट कर लीजिए। क्या आप विजेता बैच वीआईपी कोर्स कक्षा 12 का इंग्लिश मीडियम ज्वाइन करना चाहते हैं? हाँ या नहीं में आप जवाब दे दीजिए। I hope आप सभी बच्चों ने यहाँ पर जवाब दे दिए होंगे। चलो अब फिर से मैं आपके सामने क्विज लेकर आ रही हूँ। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन जो आपके सामने मैं लेकर आऊंगी उस क्वेश्चन का आप जवाब देंगे। AIDS is caused by the HIV. Among the following which one is not a mode of transmission of HIV? AIDS जो होता है एचआईवी से होता है। एचआईवी इनमें से कौन सा एक तरीका है जिससे स्प्रेड नहीं होता है? Transfusion of the contaminated blood, sharing the infected needles, shaking hand with the infected person या sexual contact with the infected person. इनमें से कौन सा एक तरीका है जिसके थ्रू एचआईवी स्प्रेड नहीं होता है?
Okay, next is the, the genes causing the cancer are. Genes जिनसे cancer होता है वो क्या है? Structural genes, expressor gene, oncogenes या रेगुलेटरी जीन्स। जीन्स जिनसे cancer होता है, structural gene, expressor gene, oncogene और the regulatory genes. Okay, now the next question is a chemical carcinogen present in tobacco smoke is responsible for skin cancer, pancreatic cancer, stomach cancer और the lung cancer. Tobacco के अंदर जो पाया जाता है टॉक्सिक मटेरियल, उसकी वजह से कौन सा cancer होता है? आपको करेक्ट आंसर चूज करना है बेटा। Okay, next question is cancer cells do not exhibit the property of generating tumours, metastasis, contact inhibition या less number of mitochondrial cristae. Cancer cells में से कौन, इनमें से कौन सी एक एबिलिटी नहीं रखती है ट्यूमर को जनरेट करने की, मेटास्टेसिस की, कॉन्टेक्ट इनहिबिशन की या less number of mitochondrial cristae. Okay, I hope आप सभी बच्चों ने करेक्ट आंसर यहाँ पर दिए होंगे। चलो, अगर आप सभी ने सही आंसर दिए तो वेल डन, वेरी गुड बेटा। चलो आपके सारे आंसर्स को एक बार करेक्ट कर लेते हैं। स्टार्ट करते हैं वेरी फर्स्ट क्वेश्चन से। AIDS is caused by the HIV. Among the following, which one is not a mode of transmission of HIV? तो इन्फेक्टेड पर्सन से हाथ मिलाने से, हैंडशेक करने से cancer स्प्रेड नहीं होता है। तो फर्स्ट का जो मेरा करेक्ट आंसर है C will be here the right answer. Second, the genes causing cancer are oncogenes and the study of cancer is the oncology. तो oncogenes are the cancer gene, ठीक है। तो यहाँ पर third question, chemical carcinogen. What is the meaning of carcinogen? The meaning of carcinogen is the cancer causing factor. Cancer causing factor को क्या बोलते हैं बेटा? Cancer कोजिंग फैक्टर को यहाँ पर कहा जाता है कार्सिनोजन। तो यहाँ पर टोबैको के अंदर निकोटीन नाम का कार्सिनोजन होता है। तो निकोटीन इज द कार्सिनोजन, जिसकी वजह से कौन सा cancer हो सकता है? लंग cancer हो सकता है। तो हमारा थर्ड का जो करेक्ट आंसर होगा that one will be here the D. And the fourth is cancer cells do not exhibit the property of tumour generate करने की। ऑब्वियसली ट्यूमर जनरेट होती है, मेटास्टेसिस की, मेटास्टेसिस का मीनिंग मैंने प्रीवियस क्लास में समझाया था, अभी भी समझाऊंगी। तो मेटास्टेसिस की प्रॉपर्टी भी है भाई। Contact inhibition, less number of mitochondrial cristae है। तो ये सब है, सिर्फ कॉन्टैक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी नहीं होती है। तो C is the right answer. तो फोर्थ का करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? The correct answer for the C, fourth का करेक्ट आंसर क्या है? C is here the very right answer. तो I hope सारे बच्चों को यहाँ पर राइट आंसर समझ में आए होंगे, सभी ने करेक्ट आंसर को समझा होगा। तो I hope मेरी सारी बातें आप सभी बच्चों को क्लियर है। क्या क्या हमने डिस्कस किया, क्या हमने चीज़ें डिस्कस करी, वो सारी चीज़ें आपको मे-, मेरी क्लियर हो गई होगी। चलो इतना फंडा आपको क्लियर है तो मैं cancer को फिर से एक बार रिकॉल कर देती हूँ कि अब तक cancer से रिलेटेड क्या क्या चीज़ें हमने डिस्कस करी है। फटाफट से मेरे साथ में जुड़ जाइए ताकि cancer को एक बार फिर से स्टार्टिंग से सारी चीज़ों के साथ में मैं आपको बता सकूँ और cancer के टॉपिक को हम फटाफट से कवर अप करते हुए चले। तो cancer, cancer का मतलब आपको पता ही है, uncontrolled growth of the cell, uncontrolled division और ग्रोथ ऑफ द सेल। एक सेल अपने पावर ऑफ डिवीजन को स्टॉप नहीं कर पाती है, continue divide and divide and divide होती रहती है। तो ये प्रॉपर्टी क्या कहलाती है? cancer कहलाती है। ठीक है, अब cancer होता कैसे है? हमारी ईच सेल के अंदर, each cell contain the enzyme telomerase enzyme. हमारे अंदर क्या होता है? टीलोमरेज एंजाइम होता है। ये टीलोमरेज एंजाइम क्या होता है? टीलोमर को रिड्यूस करता है। टीलोमरेज एंजाइम की एक्टिविटी क्या होती है? धीरे धीरे लॉस होती जाती है, जिसकी वजह से टीलोमर क्या होता है? खत्म होता जाता है। टीलोमर का साइज क्या होता है? डिक्रीजेज। टीलोमर क्या है सबसे पहले तो मैं बता देती हूँ। This is here our cell. Cell के अंदर न्यूक्लियस और न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम, और telomere is here the end of the chromosome, end part of the chromosome. Her division के बाद में ये साइज क्या होती है? रिड्यूस होती जाती है। As the chrome, as the cell is dividing, size of telomere is reducing. क्यों रिड्यूस हो रहा है? क्योंकि टीलोमरेज की एक्टिविटी धीरे-धीरे कम होती जाती है, तो टीलोमर की साइज भी क्या होती है? डिक्रीज होती जाती है। तो हर एक सेल डिवीजन के बाद से, जैसे ये सेल डिवाइड हुआ तो टीलोमर क्या हुआ? डिक्रीज हुआ। फिर से सेल का डिवीजन हुआ तो टीलोमर क्या हुआ? और डिक्रीज हुआ। तो ईच सक्सेसिव डिवीजन के साथ में टीलोमर की साइज क्या होगी? डिक्रीज होती जाएगी। At the last point will come, last में एक ऐसा पॉइंट आएगा कि जो टीलोमर है उसकी साइज पूरी तरीके से रिड्यूस हो जाएगी, क्योंकि टीलोमरेज क्या करेगा? काम करना बंद कर देगा। तो टीलोमरेज की एक्टिविटी यहाँ पर पूरी तरीके से स्टॉप हो गई, तो नो मोर टीलोमर, अब सेल का फर्दर डिवीजन नहीं होगा। तो after a certain time period, मतलब कि after Specific period of division, after specific period of division cell stopped to divide. Cell further क्या करती है, डिवाइड होना बंद कर देती है और क्या कर लेती है, सेल डिवीजन करना बंद कर देती है और क्या कर देती है, और डिफ्रेंशिएट हो जाती है। डिफ्रेंशिएट का मतलब होता है किसी स्पेसिफिक स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाती है। तो सेल ने अपने आप को डिवाइड करना बंद कर दिया है और अपने आप को क्या कर लिया, डिफ्रेंशिएट कर लिया है किसी स्पेसिफिक स्ट्रक्चर के अंदर। Please remember this thing. तो सेल यहाँ पर क्या कर चुकी है, किसी स्पेसिफिक स्ट्रक्चर में अपने आप को डिवाइड कर चुकी है। तो इस तरीके से ये जो है नॉर्मल सेल की कहानी है कि टीलोमर खत्म हो गया तो यहाँ पर फर्दर डिवीजन भी स्टॉप हो गया, पर due to the some factor, due to the some mutation, mutation का मतलब क्या होता है, changes in the sequence of DNA, due to the some mutation, due to the certain factor, क्या होता है, टीलोमरेज एंजाइम जो होता है वो कंटिन्यू फॉर्म होता रहता है। टीलोमरेज एंजाइम का फॉर्मेशन क्या होगा, कंटिन्यू फॉर्मेशन होगा। तो टीलोमरेज कंटिन्यू फॉर्म हो रहा है किसकी वजह से, कुछ चेंजेस की वजह से, तो म्यूटेशन की वजह से। अब टीलोमरेज कंटिन्यू बनेगा तो टीलोमर क्या रहेगा, टीलोमर कंटिन्यू बनता रहेगा। अब टीलोमर कंटिन्यू बनता रहा तो सेल क्या करेगी, cell will never stop division. Cell कभी भी अपना डिवीजन स्टॉप नहीं करेगी। अब सेल जब स्टॉप नहीं करेगी डिवीजन तो उस कंडीशन में क्या होगा, cell will become the, cell will show uncontrolled growth. कैसा, कैसी ग्रोथ शो करेगी, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ शो करेगी। अब जो ऐसी अनकंट्रोल्ड ग्रोथ अगर आपको देखने को मिली सेल के अंदर, अनकंट्रोल्ड ग्रोथ आपको सेल के अंदर देखने को मिल रही है, तो हम इस सेल को क्या कहेंगे, this cell is can be the cancerous cell. ये सेल, ओके बेटा अगर आपके सारे आंसर करेक्ट है तो well done. Now cell will show the uncontrolled growth, ये तो आपको पता हो गया कि सेल रेगुलरली ग्रोथ और ग्रोथ शो करती रहेगी। फंडा क्लियर है। अब जो सेल होती है जो कंटिन्यू डिवाइड कर रही है, यानी कि cancer सेल, सेल अगर cancer सेल बन गई है तो उस cancer सेल की क्या-क्या प्रॉपर्टीज हो सकती है उसको समझो। cancer सेल के अंदर, cancer सेल के अंदर क्या होता है कि लाइसोसोम्स का नंबर ज्यादा हो जाता है, लाइसोसोम्स का नंबर cancer सेल के अंदर ज्यादा हो जाता है। हम जब भी डिवाइड करते हैं, हमारी सेल्स जब भी डिवीजन करती है तो डिवीजन करने के लिए हमको सर्टेन फैक्टर्स की रिक्वायरमेंट होती है। उन फैक्टर को बोलते हैं एक्स्ट्रा सेल्यूलर फैक्टर। तो यहाँ पर extra cellular factor is not required for division.
not required. Extra cellular factor की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। किसको रिक्वायर्ड नहीं है बेटा? cancer सेल को। लाइसोसोम्स का नंबर इंक्रीज हो गया, एक्स्ट्रा सेल्यूलर फैक्टर्स की रिक्वायरमेंट नहीं है। प्लस जो साइटोप्लाज्म है उस साइटोप्लाज्म के अंदर डेब्रीज मतलब कि वेस्ट मटेरियल ज्यादा हो जाते हैं। साइटोप्लाज्म क्या होता है? This is here the cell, cell के अंदर ये लिक्विड यहाँ पर है, यहाँ पर क्या होगा? डेब्रीज होगा। तो साइटोप्लाज्म के अंदर waste material will be here the more. तो ये चीजें आपको देखने को मिलेगी। ये फंडा आपको समझना है कि यहाँ पर आपको एग्जैक्टली क्या देखने को मिल रहा है। तो ये सारी की सारी जो प्रॉपर्टीज होगी, it is these all properties are belong to the cancer cell. ये सब प्रॉपर्टीज किसकी है? cancer सेल के। प्लस cancer सेल जो होती है वो कॉन्टेक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी को लूज कर देती है। कॉन्टेक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टीज यहाँ पर क्या हो जाती है? लॉस हो जाती है। अभी कॉन्टेक्ट इनहिबिशन का मतलब क्या है? जैसे कि this is one cell, this is the another cell and this is here the continue division of the cell is occurring. ये सेल्स का डिवीजन हो रहा है। अब देखो बेटा होता क्या है, ये cells continue divide and divide and divide करती जा रही है। तो ये सेल जैसे ही डिवाइड होगी तो ये क्या करेगी, इस दूसरी सेल के टच में आई। तो दूसरी सेल का टच मैं रेड कलर से दिखा रही हूँ कि ये दूसरी सेल से टच हो गई। जैसे ही ये सेल ए नाम दे दिया इसे मैंने, ये दूसरी सेल से टच हुई तो इसने क्या कहा कि फर्दर स्पेस नहीं है, तो इसने अपनी ग्रोथ को लिमिटेड कर लिया। कॉन्टेक्ट की वजह से ये सेल इनहिबिट हो गई और इसने फर्दर ग्रोथ करना शो नहीं किया। तो यहाँ पर please remember this funda very clearly कि यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर कंटिन्यू ग्रोथ नहीं शो होगी। Why here the not the continue growth is showing? Because यहाँ पर जो होता है नॉर्मल सेल जो होती है वो क्या करती है, जैसे ही नियर बाई सेल के टच में आती है वो अपनी ग्रोथ को सप्रेस कर लेती है। नॉर्मल सेल क्या करती है, सप्रेस कर देती है ग्रोथ बाय टचिंग दी या by contacting the nearby cell. तो इसे बोलते हैं कॉन्टेक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी। तो कॉन्टेक्ट इनहिबिशन की प्रॉपर्टी नॉर्मल सेल में प्रेजेंट है, बट यहाँ पर कॉन्टेक्ट इनहिबिशन cancer सेल के अंदर क्या हो जाता है, खत्म हो जाता है। और जो cancer सेल होती है वो एक के ऊपर एक के ऊपर चढ़ के भी ग्रोथ करती रहती है और किसका फॉर्मेशन कर लेती है, ट्यूमर का फॉर्मेशन कर लेती है। तो cancer जो होता है, मतलब कि जो एबनॉर्मल डिवीजन करने वाली सेल है, एबनॉर्मल डिवाइडिंग सेल, वो किसका फॉर्मेशन करती है बेटा? एबनॉर्मल डिवाइडिंग सेल ट्यूमर का फॉर्मेशन करती है। तो ये ट्यूमर जो होती है दो तरह की होती है। अब ये दो तरह की ट्यूमर कौन कौन सी मैंने आपको डिस्कस करी है। The very first tumour is the benign tumour, जो कि मैंने प्रीवियस लेक्चर में भी डिस्कस किया था, पर मेरे पास में मैसेज आया था बच्चों का कि आप रिकॉल करना मैम, जो पिछली क्लास में पढ़ाया है वो एक बार फिर से एक्सप्लेन करना, तो मैं सारी चीज़ आपको रिवाइज करा रही हूँ। तो बिनाइन, बिनाइन के बाद में दूसरा जो है मैलिग्नेंट, मैलिग्नेंट ट्यूमर होती है। दो तरह की ट्यूमर आपके पास में हो गई, one is the benign tumour and the another one is the malignant tumour. अब ये बिनाइन और मैलिग्नेंट ट्यूमर के अंदर बेसिक डिफरेंस क्या होता है? मैलिग्नेंट ट्यूमर तो होती है कैंसेरियस ट्यूमर, क्या बोलेंगे इसको? This one is the cancerous tumour. और बहुत सारे लोगों को नॉर्मल ट्यूमर भी हो जाती है, पर वो सब कैंसेरियस नहीं होती है। तो benign is the non cancerous. Harmful दोनों ही है। हार्मफुल क्यों है? जब भी ट्यूमर बनती है तो ट्यूमर कैसे बनती है? अनकंट्रोल्ड ग्रोथ ऑफ सेल से बनती है। तो बेचारी हमारी नॉर्मल सेल का खाना पीना भी किसी और सेल ने ले लिया है। समझ में आ रही है ये बात आपको? आपका जो नॉर्मल खाना पीना, जो एक सेल को न्यूट्रिशन चाहिए होते हैं, वो न्यूट्रिशन भी किसी और सेल ने डिराइव कर लिए हैं। ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान में रखेंगे, इस फंडे को आप क्लियरली अंडरस्टूड करके चलेंगे कि what exactly I am trying to explain you. तो यहाँ पर ट्यूमर तो दोनों ही अच्छी नहीं है, पर benign is the less harmful, तो यहाँ पर लिख देते हैं लेस हार्मफुल, लेस हार्मफुल होगी and the malignant tumour will be the more harmful. ये दोनों बेसिक डिफरेंस है किसमें, मैलिग्नेंट और कैंसेरियस ट्यूमर में। चलो तीसरा पॉइंट मैं आपको डिस्कस करती हूँ। मैलिग्नेंट ट्यूमर के पास में एक स्पेसिफिक प्रॉपर्टी होती है, उस प्रॉपर्टी को कहा जाता है मेटास्टेसिस। अब ये मेटास्टेसिस का मतलब क्या होता है, चलो वो भी समझ लेते हैं। मैलिग्नेंट ट्यूमर के पास में मेटास्टेसिस की प्रॉपर्टी होती है। अभी मेटास्टेसिस की प्रॉपर्टी इसमें एब्सेंट है। मेटास्टेसिस की प्रॉपर्टी को समझने के लिए पीछे की तरफ चलते हैं और देखते हैं। Suppose this is here the normal cell, ये सब नॉर्मल सेल है, यहाँ पर ये नॉर्मल बॉडी की सेल है, और यहाँ पर एक ट्यूमर सेल डेवलप हो गई, मतलब अनकंट्रोल्ड डिवीजन होने लग गया सेल का। This is here the tumour cell. अब ये ट्यूमर सेल है बेटा, तो ट्यूमर तो क्या करती है, साइज में बड़ी होती जाती है। तो ये ग्रीन कलर की जो सेल्स मैं ड्रॉ कर रही हूँ, इसका मतलब क्या हुआ कि आपकी ये ट्यूमर डेवलप होती जा रही है। अब चूँकि ट्यूमर है तो नॉर्मल सेल से बाहर निकलेगी, तो मतलब लटकेगी, ओवर ग्रोथ होगी। तो I am writing here the word कि ये ओवर ग्रोथ शो करती हुई हमको नजर आएगी। तो यहाँ पर क्या अपीयर हो रही है बेटा, ओवर ग्रोथ नजर आ रही है, बहुत ही एक्सेसिव ग्रोथ यहाँ पर शो कर रही है। तो सपोज करो इसकी एक सेल टूट गई, इसका एक टुकड़ा इससे अलग हो गया, क्योंकि बार-बार इतनी ग्रोथ कर रही है तो होगा ना कि एक आध टुकड़ा इसका टूट जाए। अब इसकी ओवर ग्रोथ यहाँ पर हुई तो यहाँ पर क्या होगा, दिस इज हियर द बेटा ब्लड वेसल। ब्लड वेसल्स के अंदर किसका फ्लो होता है, ब्लड का फ्लो होता है। और सपोज करो ये टुकड़ा इस ब्लड के अंदर चला गया, ये टुकड़ा कैंसेरियस सेल का एक टुकड़ा हमारे ब्लड के अंदर चला गया। अब ये ब्लड के साथ में होता होता अलग-अलग जगह पर पहुंचेगा। सपोज करो ये लीवर था, ये लीवर था, लीवर इज एन ऑर्गन, तो यहाँ लीवर तक आपका ये टुकड़ा पहुंच गया, तो इस लीवर तक आपका ये कैंसेरियस टुकड़ा पहुंच गया। तो अब cancer आपका कहाँ पर पहुंच गया है, लीवर में पहुंच गया। तो ये जो प्रॉपर्टी है ये क्या कहलाती है, मेटास्टेसिस कहलाती है। मेटास्टेसिस का मतलब क्या हुआ कि आपकी कैंसेरियस ट्यूमर का एक हिस्सा रीलोकेट कर जा कर सकता है फ्लूइड मीडियम के थ्रू, ब्लड के थ्रू। तो मेटास्टेसिस क्या है, मेटास्टेसिस इज द प्रॉपर्टी जो कि मैलिग्नेंट ट्यूमर के थ्रू शो होती है। और मेटास्टेसिस का मतलब क्या होता है, cancerous part of tumor can relo-, relocate from one part to another part of body through fluid medium। ठीक है, तो ये चीज आप ध्यान में रखेंगे, फ्लूइड मीडियम के थ्रू ये क्या कर सकता है, ट्रांसफर कर सकता है। And that property will be here the metastasis property. इस प्रॉपर्टी को हम क्या कहेंगे बेटा, मेटास्टेसिस की प्रॉपर्टी कहेंगे। तो मुझे लगता है कि metastasis is very much clear to all of you. Metastasis का मतलब क्या होता है कि कैंसेरियस पार्ट ब्लड के थ्रू एक जगह से दूसरी जगह पर चला गया और जिस ऑर्गन पर उसको सुटेबल खाना पीना मिल गया वहीं पर cancer की tumour growth and growth and growth करना शुरू कर देगी और दूसरी जगह पर cancer स्प्रेड कर देगी। ये प्रॉपर्टी जो होती है बिनाइन ट्यूमर के अंदर एब्सेंट होती है, यानी कि benign tumour is confined at their place, अपनी पोजीशन पर बिनाइन ट्यूमर फिक्स होती है। तो बिनाइन क्या है, कन्फाइंड, स्टेशनरी है, तो ये थोड़ा लेस हार्मफुल होगी और कैंसेरियस ट्यूमर यानी कि malignant will be the more harmful. तो आई होप इतना फंडा आप सभी बच्चों को क्लियर हो चुका होगा कि मेटास्टेसिस का मतलब क्या है, कॉन्टेक्ट इनहिबिशन का मतलब क्या है। ये प्रॉपर्टीज हमारी कैंसेरियस सेल के अंदर देखने को मिलती है। ठीक है, तो चलो अब cancer होता कैसे है? cancer बहुत सारे रीजंस हैं। देखो, cancer को कॉज करने वाले कुछ फैक्टर्स हैं, जैसे कि हम बात करते हैं प्रोटो ऑन्कोजीन्स के बारे में। प्रोटो ऑन्कोजीन्स, प्रोटो ऑन्कोजीन्स के अलावा दो और जीन है, tumour suppressor gene, tumour suppressor gene and the third gene will be the suicide gene. अब ये suicide gene, tumour suppressor gene, इनका मतलब क्या होता है थोड़ा ध्यान से समझना। ये टर्म्स आपने शायद पहले सुने नहीं होंगे, प्रीवियस लेक्चर देखा है तो आपको ध्यान होंगे, but now you need to focus on these two three. Okay, proto, proto का मतलब क्या होता है? फर्स्ट। ऑन्कोजीन यानी कि ऑन्को का मतलब क्या होता है? cancer प्रोड्यूस करने वाला जीन। आपकी हर एक सेल के पास में एक प्रॉपर्टी है, every cell have the proto oncogenes. हर एक सेल के पास में क्या है? प्रोटो ऑन्कोजीन्स। जब तक आपका प्रोटो ऑन्कोजीन्स प्रेजेंट है तब तक आपको cancer नहीं होगा। प्रोटो मतलब कि बिफोर द cancer, मतलब आप नहीं चाहते हैं कि आपका प्रोटो ऑन्कोजीन्स किस में कन्वर्ट हो जाए, ऑन्कोजीन्स में, क्योंकि ऑन्कोजीन्स का मतलब क्या होता है? cancer का जीन। जैसे ही आपका प्रोटो ऑन्कोजीन्स एक्टिवेट हुआ तो वो किस में कन्वर्ट हो जाएगा? ऑन्कोजीन्स में, जिसकी वजह से क्या डेवलप होना लग, होने लग जाएगा, आपको cancer डेवलप होना स्टार्ट हो जाएगा। तो प्रोटो ऑन्कोजीन जो होता है वो होना चाहिए आपकी सेल के अंदर। जैसे ये सेल है आपकी, this is here the cell, तो इस सेल के अंदर अगर प्रोटो ऑन्कोजीन प्रेजेंट है तो ये आपको क्या देगा, एक पॉजिटिव फीडबैक देगा कि मैं प्रेजेंट हूं इसलिए तुम्हारे अंदर cancer नहीं हो रहा। अगर मैं अपनी एक्टिविटी खत्म कर दूं तो तुम्हारे अंदर cancer होना स्टार्ट हो जाएगा। तो प्रोटो ऑन्कोजीन्स की वजह से क्या आता है, पॉजिटिव फीडबैक आता है। अब दूसरे और जीन है, दूसरे जीन्स कौन से हैं हमारे पास में, ट्यूमर सप्रेसर जीन और द सुसाइड जीन, ये भी हमारी सेल के अंदर प्रेजेंट है। अब ये ट्यूमर सप्रेसर जीन जो है बेटा और ये हमारा सुसाइड जीन जो, ये नेगेटिव फीडबैक डालता है, मतलब हम हैं इसलिए यहाँ पर ध्यान से सुनना, ट्यूमर सप्रेसर जीन मैं हूं इसलिए cancer को नहीं होने दे रहा, मतलब ये cancer के ऊपर नेगेटिव फीडबैक है कि cancer क्यों नहीं हो रहा, क्योंकि ट्यूमर को रोक, सप्रेसर का मतलब क्या था, रोकने वाला, ट्यूमर को रोकने वाला जीन, और सुसाइड जीन मतलब ट्यूमर, जैसे कोई भी एबनॉर्मल ग्रोथ होती है हमारी बॉडी के अंदर, कोई भी सेल है वो नॉर्मल ग्रोथ ना करके एबनॉर्मल ग्रोथ करे तो उस सेल को किल कर दो, मतलब उस सेल को कैंसेरियस बनाने से पहले ही उस सेल को किल कर दिया जाए। Getting this point? तो ये जीन आपकी बॉडी के अंदर है तो इसकी वजह से आपकी बॉडी के अंदर कैसा फीडबैक है, नेगेटिव फीडबैक है, और आपकी cancer डेवलप नहीं हो रहा। तो ट्यूमर सेल कैसा इफेक्ट डालती है, negative suppressor. Suicide cell cancer कौन सा डालती है, नेगेटिव। और प्रोटोऑन्कोजीन्स कैसा इफेक्ट डालते हैं, पॉजिटिव, जिसकी वजह से आपकी सेल क्या होती है, नॉर्मल ग्रोथ करती है, नॉर्मल डिवीजन शो करती है। तो this is here the normal division. ये कैसा डिवीजन है बेटा, नॉर्मल डिवीजन है। ये फंडा आप ध्यान में रखेंगे। अब सपोज करो, सपोज करो आपकी, आपकी जो सेल है उसने अनलिमिटेड ग्रोथ करना शुरू कर दिया, एबनॉर्मल ग्रोथ करना शुरू कर दिया, मतलब कि वो किस में कन्वर्ट हो गई, कैंसेरियस में। तो कैंसेरियस में कब कन्वर्ट होगी, जब आपका प्रोटो ऑन्कोजीन जो होगा वो नेगेटिव फीडबैक दे कि मेरा मतलब कि मैं तो तुझे रोक नहीं सकता, तू cancer की बन जा, ऑन्कोजीन्स बन गया। ट्यूमर सप्रेसर जीन और सुसाइड जीन, इन दोनों का कोई इफेक्ट नहीं रह जाता सेल के ऊपर। तो ये सेल किस में कन्वर्ट हो जाएगी, कैंसेरियस सेल में। और इस सेल के अंदर एबनॉर्मल ग्रोथ होना, मतलब ये सेल इतनी डिवाइड होगी कि ये बहुत सारी cells, number of abnormal cells दिखने लग गई। तो ये क्या है यहाँ पर, एबनॉर्मल डिवीजन। तो ये जीन्स जो होते हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं cancer के अंदर। तो मुझे लगता है ये फंडा आपका दिमाग में बैठ गया होगा, ये चीज़ें आपके दिमाग में क्लियर हो गई होगी। Still there are lot of things, बहुत सारी चीज़ें हैं जिन्हें मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी, उनके बारे में बात करूंगी। अब बेटा टाइप्स ऑफ cancer कौन-कौन से होते हैं, कौन-कौन से तरह के cancer हमको हो सकते हैं। तो first I would like to explain about the types of the cancer. तो टाइप्स ऑफ cancer में सबसे पहले हम थ्री टाइप के cancer को डिस्कस कर लेते हैं। Very first type of the cancer is the sarcoma, ठीक है, या कार्सिनोमा से स्टार्ट करती हूँ, ज्यादा बेटर रहेगा। Carcinoma, carcinoma is the type of the cancer. Another type of the cancer is the sarcoma, and the third type of the cancer is the leukemia. They all are here the type of the cancer, carcinoma, sarcoma and the leukemia. अब ये क्या है, कार्सिनोमा, सार्कोमा, ल्यूकेमिया। कार्सिनोमा हमारी सबसे ऊपर की covering epithelium tissue. Epithelium tissue, we have the four type of the tissue, epithelium, muscular, connective and the nervous tissue. अगर हमारी एपिथेलियम टिश्यू के अंदर cancer होता है तो हम उसे क्या बोलते हैं, कार्सिनोमा। तो carcinoma is the type of the cancer जिसमें कहां पर cancer होगा, इन our epithelium tissue. हमारी एपिथेलियम टिश्यू के अंदर अगर cancer होता है, जैसे कि ये सबसे कॉमन टाइप का cancer है, जैसे कि आपने सुना होगा लंग्स का cancer हो गया, स्किन का cancer हो गया, ब्रेस्ट का cancer हो गया, ठीक है, ये सारे के सारे एग्जाम्पल्स है किसके, एपिथेलियम टिश्यू में होने वाले cancer के। तो they all are here the example of the what, carcinoma के ये सभी के सभी एग्जाम्पल है। तो I would like to explain more thing कि कार्सिनोमा का एग्जाम्पल क्या है, lung cancer, ओरल cancer, मुंह में होने वाला cancer, breast cancer, skin cancer, ये सब के सब एग्जाम्पल है किसके बेटा? कार्सिनोमा के। कार्सिनोमा एपिथेलियम टिश्यू में होने वाला cancer, सबसे ज्यादा कार्सिनोमा होता है। 80% पॉपुलेशन जिनको cancer होता है ना, उनको कार्सिनोमा टाइप का ही cancer होता है। Now the sarcoma, sarcoma is the rarest cancer. जितनी भी पॉपुलेशन को cancer होता है उनमें सिर्फ 1% पॉपुलेशन को ही सार्कोमा टाइप का cancer होता है, यानी कि हड्डियों में cancer हो जाना। जनरली सार्कोमा का मतलब होता है हमारी कनेक्टिव टिश्यू में होने वाला cancer, कनेक्टिव टिश्यू में होने वाला cancer. अब कनेक्टिव टिश्यू क्या है? Bone is the connective tissue, tendon is the connective tissue, ligament is the connective tissue. Bone से बोन को कनेक्ट करने वाली, बोन को मसल से कनेक्ट करने वाली tissue, they all are the connective tissue, connect करने वाली टिश्यू। तो हमारी कनेक्टिव टिश्यू के अंदर जो cancer होता है, हमारी कनेक्टिव टिश्यू के अंदर जो cancer होता है, that cancer is the sarcoma. तो यहाँ पर मसल्स के अंदर या in muscles as well as, तो एग्जाम्पल है बोन cancer, टेंडन के अंदर cancer होना, ये सब के सब क्या एग्जाम्पल है सार्कोमा के। And the last one is the leukaemia. Leukaemia is the very common और बहुत प्यारा सा नाम है, बीमारी प्यारी सी नहीं है, नाम प्यारा सा है। Leukaemia is the totally blood cancer. Leukaemia किसके लिए कहा जाता है बेटा? ब्लड cancer के लिए कहा जाता है। तो leukaemia for the blood cancer, ठीक है, किसके लिए है? ब्लड cancer के लिए हमने ल्यूकेमिया का टर्म इस्तेमाल किया। अब आगे की तरफ मैं और चीजें डिस्कस करती हूँ। ये जो ब्लड cancer होता है उसके अंदर क्या होता है? ब्लड cancer के अंदर, ब्लड cancer मतलब ब्लड में होने वाला cancer. अब ब्लड में कौन सी सेल एबनॉर्मल डिवीजन करेगी? ब्लड के अंदर हमारी जो डब्ल्यूबीसी है उसका एबनॉर्मल डिवीजन होगा। तो abnormal division of WBC, abnormal number increase in WBC. तो डब्ल्यूबीसी का नंबर यहाँ पर बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा, which is here known as the blood cancer. इसको हम ब्लड cancer कहेंगे। तो they all are here the types of the cancer बेटा, ये सब के सब क्या है? cancer के टाइप है। टीलोमरेज, प्रोटो ऑन्कोजीन्स, ये सब चीज़ें मैंने आपको डिस्कस कर ली। तो ऐसे फैक्टर्स जो cancer कोज करते हैं उन फैक्टर्स को क्या कहा जाता है बेटा? कार्सिनोजन कहा जाता है। तो cancer causing factor Cancer causing factors are known as carcinogens. What is the carcinogen? Cancer causing factors are known as the carcinogens. तो cancer causing factors हमारे यहाँ पर क्या हो गए हैं? कार्सिनोजेंस हो गए। Done with this fact. चलो अब कार्सिनोजन कौन-कौन से हो सकते हैं? फिजिकल हो सकते हैं, बायोलॉजिकल हो सकते हैं, केमिकल हो सकते हैं। तो carcinogen can be the physical factor, physical के अलावा हमारा केमिकल हो सकता है, केमिकल के अलावा बायोलॉजिकल फैक्टर्स हैं, वो भी यहाँ पर क्या कर सकते हैं? cancer कर सकते हैं। अब ये बायोलॉजिकल फैक्टर्स यहाँ पर कौन-कौन से हैं, ठीक है, बायोलॉजिकल फैक्टर कौन से हैं? तो जैसे कि आपने सुना होगा रेट्रोवायरस का group, retrovirus is can cause the cancer. तो group of retroviruses can cause cancer. जैसे कि एक एग्जाम्पल है पेपिलोमा वायरस। पेपिलोमा वायरस क्या करता है? हमारे सर्विक्स में cancer कर देता है। तो पेपिलोमा वायरस जो है वो सर्विक्स में cancer कर रहा है। तो प्लीज रिमेंबर बायोलॉजिकल फैक्टर यानी कि viruses can cause the cancer, virus की वजह से भी cancer हो सकता है। तो it is the group of the retroviruses which can create here the cancer. तो वायरसेस क्या करते हैं? प्रोटो ऑन्कोजीन्स को ऑन्कोजीन्स में कन्वर्ट कर देते हैं। तो वायरसेस के पास में एबिलिटी है, क्या एबिलिटी है? प्रोटो ऑन्कोजीन्स जो हैं उसको किसमें कन्वर्ट करना? ऑन्कोजीन्स में कन्वर्ट करने की एबिलिटी है। You should remember this thing. Done. Chemical factor, आप क्या करते हो, जैसे आपने कॉफी ली तो कॉफी में क्या होता है? कैफीन होता है, टोबैको च्यूइंग, टोबैको चबाते, तंबाकू लेते तो उसमें क्या होता है? निकोटीन, पोलोनियम, ये सब क्या है? They all are the chemical factor. ये सभी के सभी कार्सिनोजेंस हैं। तो कैफीन हो गया हमारा, निकोटीन हो गया, या बहुत सारे हार्मोन्स होते हैं जो हमारी बॉडी के अंदर, जैसे कि स्टेरॉइड्स, ये सब हमारी बॉडी के अंदर क्या कर सकते हैं? cancer कोज कर सकते हैं। तो they all are here the chemical factor बेटा, जिनकी वजह से, और भी बहुत सारे, मैंने बस कुछ ही नाम दिए हैं, एजोडाई हो गई या सल्फर गैस हो गई, मस्टर्ड गैस हो गई, ये सब क्या कर सकते हैं? हमारी बॉडी में जाके cancer कोजिंग फैक्टर्स को इंड्यूस कर सकते हैं। तो they are the chemical factor. Physical factor, बहुत सारी रेज होती हैं, एक्स रेज, ठीक है, कॉस्मिक रेज, ultraviolet radiations, they all are here the physical factor जिनकी वजह से क्या हो सकता है, cancer हो सकता है। तो carcinogens are here the cancer causing factors जिनकी वजह से हमें क्या हो सकता है बेटा, cancer हो सकता है। तो I hope आपको ये सारी की सारी चीज़ें आपको समझ में आई होगी कि कौन-कौन से फैक्टर है, cancer कैसे हो सकता है, cancer की वजह क्या है, ये सब प्रॉपर्टीज़ आपके दिमाग में बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। तो मुझे लगता है ये फंडा बहुत अच्छे से क्लियर है। तो कल की क्लास में आपको cancer के डिटेक्शन के मेथड बताऊंगी कि कैसे डिटेक्ट किया जाता है cancer और cancer की को क्योर कैसे किया जा सकता है। तो आज की क्लास तो मैं यहीं एंड करती हूँ, ठीक है, और कल की क्लास में मैं आपको cancer के बारे में और डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी। तो now I am ending this class, bye bye, take care, have a nice day.